आज की हम इस वीडियो में आपको Notepad के बारे में बताएंगे। सबसे पहले विंडो प्लस आर करेंगे, इस पर डालेंगे Notepad. यहाँ से ये Notepad खुल जाएगा। इसके बाद इसे ओके कर देंगे। ये Notepad आ चुका है। इसके बाद सबसे पहले टाइपिंग करेंगे A S T F G space semicolon L K J H space A S T F G space semicolon L K J H space. इसके बाद ऊपर वाली कीज़ होती हैं Q W A R T space P O I U Y space Q W A R T space P O I U Y space. इसके बाद डाउन वाली कीज़ होती हैं Z X C V V space slash dot comma M N space. इसके बाद सबसे पहले ये होता है इसका टाइटल बार। इसे जो अनटाइटल दे रखा है वो टाइटल बार होता है, इसको बोलते हैं मेन्यू बार। ये मेन्यू बार होता है। सबसे पहले मेन्यू बार में File पे जाते हैं, इसके बाद लेते हैं न्यू। न्यू यानी कंट्रोल एन होता है इसकी शॉर्टकट की। न्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आएगा क्या आप अपनी इस File को सेव करना चाहते हो, do you want to save changes to untitled. अगर सेव करना चाहते हो तो इसे सेव पे क्लिक करो, अगर नहीं करना चाहते तो डोंट कर दो। इसके बाद इसे हम कैंसिल कर देते हैं। उसके बाद आता है ओपन। ओपन का मतलब भी यही होता है, कंट्रोल ओ किसी भी बनी File को खोलने के लिए। तो आप वो चाहता है कि आप अपनी बनी हुई File को सेव करना चाहते हैं कि विदाउट सेव करे ही वो किसी की File खोलना चाहते हैं, तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। इसके बाद आता है सेव। कोई भी न्यू File को सेव करने के लिए यूज़ करता है कंट्रोल एस। सेव करने के लिए यहाँ पे मैं अपनी डेस्कटॉप पर File डाल देता हूँ। इसके बाद मैं इसका टाइटल दे देता हूँ कोई भी, जैसे कि राम। मैंने यहाँ पे कोई टाइटल दे दिया, इसके बाद इसे सेव कर दिया, वो राम के नाम से सेव हो जाएगी। इसे मैं दिखा देता हूँ डेस्कटॉप पे इसे मिनिमाइज़ करके, तो ये आ गई हमारी File. इसके बाद यहाँ पे जाएंगे, इसके बाद सेव एज। सेव को दूसरी File से सेव करने के लिए यूज़ होता है सेव एज, यानी जो File पहले से सेव होती है उसे सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है सेव एज। इसे दूसरा नाम दे देते हैं डेस्कटॉप पर डाल के, और जहाँ पे डाल देते हैं लक्ष्मण। ये मैंने सेव एज कर दी इसी File को। इसके बाद यहाँ से वो सेव हो जाएगी। इसी तरीके से एक ही File की दो कॉपियाँ हो जाती हैं, वो होता है आपका सेव एज। नेक्स्ट आता है ऑप्शन आपका पेज सेटअप। पेज सेटअप क्या होता है, अपने डॉक्यूमेंट के पेज को सेटअप करने के लिए यूज़ किया जाता है पेज सेटअप। साइज़ में जाते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देते हैं ए फोर, जो भी आपको साइज़ लेना है। इसके बाद जो होता है पोर्ट्रेट का मतलब होता है खड़ा पेज, लैंडस्केप का मतलब होता है लेटा पेज, पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप। ये होता है आपका मार्जिन, लेफ्ट से कितना ले रखा है, राइट से कितना ले रखा है, टॉप कितना है, बॉटम कितना है, ये दिखाता है आपका डॉक्यूमेंट का सेटअप होता है पेज सेटअप। इसके बाद आता है नेक्स्ट ऑप्शन प्रिंट। जो भी आपकी File है उसका प्रिंट आउट चाहिए तो उसके लिए कंट्रोल पी। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका एग्जिट। एग्जिट का मतलब होता है बंद करने के लिए। कोई भी बनी हुई File हो उसे एप्लीकेशन को बंद करना है तो उसके लिए यूज़ किया जाता है एग्जिट। ऑल्ट प्लस एफ फोर इसकी शॉर्टकट कीज़।
नेक्स्ट ऑप्शन आते हैं आपके Edit के ऊपर। Edit के अंदर अंडू, अंडू का मतलब होता है एक स्टेप पीछे। जैसे हमने कोई भी सेलेक्ट किया डॉक्यूमेंट, इसको हमने कर दिया डिलीट, अंडू करेंगे तो ये वापस आ जाएगा, कंट्रोल जेड। नेक्स्ट ऑप्शन आता है कट। कट का मतलब होता है जो सेलेक्ट किया होगा उसे कट करने के लिए यूज़ किया जाता है। कंट्रोल एक्स इसकी शॉर्टकट कीज़ है, इसे पेस्ट करेंगे तो ये वापस आ जाएगा। इसके बाद आता है नेक्स्ट ऑप्शन कॉपी। जैसे सपोज that हमने यहाँ पे कुछ डाटा को सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद कॉपी करना है तो यहाँ से आप कंट्रोल सी कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसे कहीं दूसरी जगह पे कर्सर रख के पेस्ट करना है तो यहाँ पे कंट्रोल we कर दीजिए, पेस्ट। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका सेलेक्टेड डाटा को डिलीट करने के लिए यूज़ किया जाता है डेल, शॉर्टकट कीज़ है डेल। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका फाइंड। किसी भी वर्ड को ढूँढने के लिए यूज़ किया जाता है फाइंड। सबसे सबसे पहले हम इसमें कोई वर्ड डाल देते हैं, यहाँ पे शो कराएगा फाइंड। ये दिखाएगा कितने ये हैं, आप कर देंगे तो ये ऊपर वाले दिखाएगा, डाउन कर देंगे तो ये नीचे वाले शो कराएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका फाइंड नेक्स्ट। फाइंड नेक्स्ट का मतलब ये होता है कि जो फाइंड है, यानी हमने कोई वर्ड ढूंढा है उसके आगे वाले वर्ड को दिखाएगा फाइंड नेक्स्ट। एफ थ्री इसकी शॉर्टकट कीज़ है। नेक्स्ट वाला ये दिखाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका रिप्लेस, कंट्रोल एच। कोई भी फाइंड किए हुए वर्ड को रिप्लेस करने के लिए यूज़ किया जाता है फाइंड नेक्स्ट रिप्लेस। इसे चेंजेस कर देते हैं, ये रिप्लेस हो गया। इसके बाद रिप्लेस ऑल कर देंगे तो जहाँ जहाँ पे ये होगा वो भी बदल जाएगा। हमें फिर से जैसा था वैसा करना है तो ऊपर आप वन टू थ्री को फाइंड कीजिए, फाइंड नेक्स्ट कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे जो डाला था वो डालिए ए, तो रिप्लेस ऑल कर देते हैं तो ये सारा हो जाएगा जैसा था वैसे। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका गो टू। किसी भी लाइन नंबर को जानने के लिए यूज़ किया जाता है गो टू। गो टू जब होता है शो कराता है जब वर्ड रैप हटा दिया जाता है, आप शो कराएगा आपका गो टू। गो टू में क्या होता है, किसी भी लाइन नंबर पर जाने के लिए होता है, कर्सर को शो कराता है गो टू। सपोज that यहाँ से हमने डाल दिया, इसकी दूसरी लाइन पे जाना है हमें, तो यहाँ पे गो टू दिखाएगा, लाइन नंबर पे जाने के लिए यूज़ होता है go to. Okay, next option होता है आपका सेलेक्ट ऑल, कंट्रोल ए, पूरे डाटा को सेलेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन होता है आपका डेट एंड टाइम, जहाँ कर्सर होगा वहाँ पे डेट एंड टाइम लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद आते हैं next option format, word wrap. Word wrap में क्या होता है, आपका डॉक्यूमेंट जो है ना एक लाइन में चलने के लिए तैयार हो जाता है, सेकेंड लाइन नहीं लेगा जब तक आपकी स्क्रॉल नहीं ख़त्म होगी। इसके बाद आता है आपका फॉन्ट। फॉन्ट में क्या होता है, सेलेक्टेड डाटा की फॉन्ट लैंग्वेज को चेंज करने के लिए यूज़ किया जाता है तथा उसकी फॉन्ट स्टाइल को चेंज करने के लिए यूज़ किया जाता है। बोल्ड, इटैलिक, बोल्ड होता है, इटैलिक होता है, बोल्ड और इटैलिक होता है, दोनों होते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका View. View में क्या शो कराते हैं, स्टेटस बार। डॉक्यूमेंट का स्टेटस शो कराने के लिए यूज़ किया जाता है View.
डॉक्यूमेंट का स्टेटस शो कराने के लिए यूज़ किया जाता है View. ये आपका लैंग्वेज चेंज करने के लिए यूज़ किया जाता है, plus regular, italic, bold, bold italic and then size. यहाँ से हम ओके कर देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका View. View में स्टेटस बार शो कराता है। स्टेटस बार जब भी शो कराएगा जब आपका यहाँ से Format से वर्ड ऐप से टिक हटेगा। डॉक्यूमेंट का स्टेटस शो कराता है, हमारा कर लाइन नंबर कितनी है, कॉलम कितने बने हुए हैं, वो शो कराता है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका view help. View help, view help में डॉक्यूमेंट का स्टेटस शो कराता है। जैसे हमें Notepad क्या है, what is a notepad, notepad कैसे ओपन होगा, how do you notepad open, ये शो कराता है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका Help. Help के अंदर अबाउट Notepad होता है, वर्जन दिखाता है, विंडोज सेवन का Notepad है, कौन सा वर्जन है, सिक्स पॉइंट वन।